नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Gyan Guru academy में। दोस्तों आज मैं एक नए कोर्स की शुरुआत कर रहा हूँ, कक्षा बारह। एक मिनट रुक जाइएगा थोड़ा सा। हाँ, अब देखिए मैं यहाँ पे आपको क्या बताने वाला हूँ। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ बच्चों कि यहाँ पे हम एक नए कोर्स की शुरुआत कर रहे हैं कक्षा बारह की। कक्षा बारह की जो बच्चों भूगोल की विषय थी, किसकी बच्चों? भूगोल की विषय, उसकी शुरुआत उसको हमारे चैनल पे नहीं पढ़ाया जा रहा था, लेकिन आज से उसकी भी शुरुआत हो रही है। तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, अगर आप भूगोल के स्टूडेंट हैं तो भूगोल भी अब आपके चैनल पे पढ़ाया जा रहा है। तो बच्चों भूगोल की अब तैयारी कैसे करेंगे, पूरी आपके हंड्रेड परसेंट की तैयारी आपके बोर्ड एग्जाम से पहले करा कर भेजी जाएगी। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए। और आज मैं पहले लेसन से शुरुआत करूंगा, ठीक है, और पूरा अच्छी तरीके से क्वेश्चन वाइज आपका इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस करा करा के बच्चों मैं आपके भूगोल का सिलेबस ख़त्म कर दूंगा, चैप्टर वाइज कराऊंगा। यहाँ ये भी कोई नहीं है कि बच्चों इधर उधर से, मैं बिल्कुल चैप्टर वाइज कराऊंगा। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों मैं अपने शेयर कर दीजिए और बता दीजिए कि भूगोल के क्लासेज आपके अपने चैनल Gyan Guru academy पे पढ़ाई जा रही है। बच्चों मैं केवल आप लोग के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि पूरे यूट्यूब पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी इनकी तो पूरी सब्जेक्ट मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे आर्ट वाले बच्चों के लिए जो भूगोल पढ़ते हैं, इतिहास पढ़ते हैं, नागरिक शास्त्र पढ़ते हैं, समाज शास्त्र पढ़ते हैं, गृह विज्ञान पढ़ते हैं, इनके लिए कोई क्लास ही नहीं चलाया जा रहा है। तो बच्चों मैं आपके लिए मैं वो सब्जेक्ट छोड़ के मैं इन सब्जेक्टों को पढ़ा रहा हूँ। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपका बच्चों फ़ायदा हो सके और इसके साथ ही हमारा जो चैनल है ये भी ग्रो कर सके। यानी कि कहने का मतलब यह है बच्चों कि अगर आप थोड़ी सी सहायता करते हो, आप वीडियोज को शेयर करते हो तो ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो हमारा भी मन करेगा पढ़ाने का और आपको मैं और जुनून के साथ पढ़ा सकूंगा। वैसे तो मैं बड़ी जुनून के साथ हर सब्जेक्ट को पढ़ाता हूं, लेकिन आप थोड़ी सी व्यूज़ आने लगेंगे तो और मन से मैं आप लोग को और जुनून के साथ दिन रात मेहनत करके मैं आप लोग को पढ़ाऊँगा बच्चों। और बोर्ड एग्जाम में मैं आप लोग का बिल्कुल ही प्रिपरेशन करा के भेजूंगा, ठीक है। तो थोड़ी सी बस आप लोग सहायता कर दीजिए और सहायता में कुछ नहीं करना है, आपको वीडियो शेयर करना है, अपने दोस्तों को बताना है कि इस चैनल पे आपके इंटर का पूरा सिलेबस पढ़ाया जा रहा है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे कला सब्जेक्ट का भी अब पूरा सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है, यानी कि इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, सारी चीज़ें चलेंगी बच्चों। पूरा अब हमने मूड बना लिया, हमारी टीम ने मूड बना लिया है, मन बना लिया गया है कि आपको अब पूरा सिलेबस दिया जाएगा, सब कुछ कंप्लीट कराया जाएगा बच्चों। तो आप लोग भी थोड़ा शेयर कीजिए वीडियोज को, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो का फ़ायदा मिल सके, ठीक है। तो ये पहला चैप्टर हम शुरू करेंगे इस चैप्टर, ठीक है। यहाँ पे जैसा कि आपने देख ही लिया होगा बच्चों पहला चैप्टर थंबनेल पे, तो आइए शुरू करते हैं। पहले हम समझ लेते हैं कि इस चैप्टर में है क्या, एक नज़र में पहले हम समझ लेते हैं बच्चों। यहाँ पे देख लीजिए कि Geography का शाब्दिक अर्थ होता है पृथ्वी। Geography का शाब्दिक अर्थ क्या है बच्चों? पृथ्वी।
यानी कि पृथ्वी का वर्णन करना तथा इसके बदलते रूप का वर्णन करना। जियोग्राफी का शाब्दिक रूप होता है, क्या होता है बच्चों? पृथ्वी का वर्णन करना तथा उसके बदलते रूप का वर्णन करना। क्लियर है? चलिए, भूगोल की ज्ञान या फिर भूगोल को ज्ञान की शाखाओं की जननी कहा जाता है। भूगोल को बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, भूगोल को क्या कहा जाता है? ज्ञान की शाखाओं का जननी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, मानव भूगोल मनुष्य तथा उसके पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का बोध कराता है। जो मानव भूगोल होता है मनुष्य तथा उसके पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का बोध कराता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट, भूगोल की इस शाखा जो मानव भूगोल है का अध्ययन 19वीं शताब्दी के अंत में चार्ल्स डार्विन की पुस्तक, चार्ल्स डार्विन की जो पुस्तक थी बच्चों ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के प्रकाशन के समय हुआ। लोगों की इस विषय में जिज्ञासा भी बढ़ी। उसके बाद लोगों की इस विषय में क्या हो गई बच्चों? जिज्ञासा भी बढ़ गई। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सारे, आप इन्हें पेन डाउन करते चलिएगा। रेटजेल जिन्हें आधुनिक मानव भूगोल का जनक भी कहा जाता है, इन्होंने, ठीक है, रेटजेल ने क्या किया, इन्होंने लिखा, क्या लिखा बच्चों कि मानव को जीवित रहने, ठीक है, इन्होंने क्या लिखा था अपनी पुस्तक में, मानव को जीवित रहने के लिए वातावरण में सहयोग प्राप्त करना आवश्यक है। इनकी पुस्तक का क्या नाम था बच्चों? ठीक है, एंथ्रोपोग्राफाइज, ठीक है, एंथ्रोपोजिग्राफिक्स, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं एंथ्रो जियोग्राफिक, देख लीजिए ध्यान से बच्चों, एक किताब का क्या नाम था, एंथ्रो जियोग्राफीज, ठीक है। और इस पुस्तक में उन्होंने लिखा था मानव को जीवित रहने के लिए पर्यावरण में सहयोग करना अनिवार्य है। अगर किसी मानव के जीवित रहना है तो उसको पर्यावरण में क्या करना है बच्चों, सहयोग करना आवश्यक है, अनिवार्य है। और यहाँ पे जो पुस्तक थी रेटजेल की, ठीक है, वो क्या थी बच्चों, एंथ्रो जियोग्राफी क्लियर हो गई। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, मनुष्य में, मनुष्य अपनी प्रारंभिक अवस्था में प्रकृति के अनुसार ही जीवन जीता था। जो मनुष्य की प्रारंभिक अवस्था थी उसमें प्रकृति के अनुसार ही जीवन जीता था। प्रकृति के अनुसार अपने को ढालने की कोशिश को ही पर्यावरणीय निश्चयवाद कहा गया। क्लियर हो गया। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए, एलेन सी सेपेल रेटजेल की एक अमेरिकी शिष्या के अनुसार मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी तथा क्रियाशील मानव के बदलते रिश्तों का बोध कराता है। क्लियर हो गया बच्चों। एलेन सी सेपल रेटजेल की एक अमेरिकी शिष्या थी, उन्होंने बताया था कि जो मानव भूगोल है, ह्यूमन जियोग्राफिक, मानव भूगोल, ठीक है बच्चों, कौन सा भूगोल, मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी तथा क्रियाशील मानव के बदलते रिश्तों का बोध कराता है।
नेक्स्ट पॉइंट है, प्रकृति के नियमों को समझकर ही मानव ने प्रौद्योगिकी का विकास किया और प्रकृति को अपने अनुसार ढाल लिया, इसे ही संभावनावाद कहा गया। इसे ही क्या कहा गया बच्चों? संभावनावाद कहा गया। अगर आपसे पूछा जा रहा है कि संभावनावाद किसे कहते हैं, तो आप बताएंगे प्रकृति के नियमों को समझकर मानव ने प्रौद्योगिकी का विकास किया और प्रकृति को अपने अनुसार ढाल लिया, इसे ही संभावनावाद कहा जाता है, इसे ही संभावनावाद कहा गया। क्लियर है? ठीक है, अब यहाँ पे देख लीजिए, नव निश्चयवाद जिसे आधुनिक निश्चयवाद तथा वैज्ञानिक निश्चयवाद भी कहा गया है, इसके प्रवर्तक ऑस्ट्रेलिया के महान भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर हैं। कौन है बच्चों? इसके प्रवर्तक ऑस्ट्रेलिया के महान भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर हैं। ठीक है, अब बच्चों यहाँ पे कुछ पॉइंट और हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नव निश्चयवाद प्रकृति पर पूर्ण निर्भरता एवं प्रकृति के अति दोहन दोनों का निषेध करता है एवं एवं मध्य मार्ग को अपनाने का समर्थक है। यह मध्य मार्ग को बच्चों अपनाने का क्या है? समर्थक है। नेक्स्ट पॉइंट देख लीजिए, प्राचीन समय से लेकर आज तक मानव भूगोल के अध्ययन क्षेत्र एवं उपागमों में परिवर्तन होता रहा है। प्राचीन समय से लेकर जो समय बीत चुका है बच्चों, जो हमने ठीक है नहीं देखा, उस समय से लेकर आज तक मानव भूगोल के अध्ययन क्षेत्र एवं उपागमों में परिवर्तन होता रहता है। नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, मानव भूगोल के अंतर्गत कई क्षेत्र एवं उप क्षेत्र शामिल हैं, जैसे सामाजिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल आदि। ये सभी चीज़ें बच्चों शामिल है। तो आई थिंक कि बच्चों आज हमने कई पॉइंट्स आप लोग को बताया। एक मिनट, ठीक है, आज हमने क्या किया बच्चों, कई पॉइंट्स आप लोग को बताया। अगर आपको ये चीज़ें सारी समझ में आई हैं बच्चों, क्या हुई हैं, ये सारी चीज़ें समझ में आई हैं, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। और आप चाहते हैं कि इसी तरह से हम आपके YouTube channel Gyan Guru academy पे, ठीक है, Geography के क्लासेज प्रिपेयरली रेगुलर एकदम चलाएं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आकर यहाँ पढ़ने के लिए कहिए। मुझे लगेगा बच्चों कि आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो मैं बहुत ही अच्छी अच्छी तरह से वीडियो बना बना के आप लोग को बच्चों मैं यहाँ पे Geography का पूरा सिलेबस कंप्लीट करा दूंगा, वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताइए, यस सर या हमें Geography का क्लास चाहिए। और बताइए, इतना ज़रूर आप लोग बताइएगा कि हमारे जो पढ़ाने का तरीका है वह आप लोग को कैसा लगता है। ठीक है, तो अभी तक आप भी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।